जय हिंद everyone, welcome to my OPC YouTube channel study material A to Z. Indian Army Group C Recruitment 2022। ये दोस्तों आपकी आर्मी की ही रिक्रूटमेंट थी जो कि आपकी 107 पदों पे रिक्रूटमेंट निकली थी और Artillery Nashik की ये आपका रिक्रूटमेंट था और इसके यहाँ पे वैकेंसी रद्द को बड़ी अपडेट यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। और आप सभी ने देखा भी होगा और मैंने भी आपको एक वीडियो भी दी थी कि आपका admit Card एक बार फिर से आपको देखने को मिल रहे हैं, चाहे वो एमटीएस के हों, चाहे वो आपके यहाँ पे लश्कर के हों, दोस्तों सभी के admit Card दोबारा आ रहे हैं। तो ऐसी क्या यहाँ पे, आ, प्रोसेस है, काफ़ी कैंडिडेट बार-बार एक ही मैसेज कर रहे हैं क्योंकि दोस्तों अप्रैल में तो इसका एग्ज़ाम हुआ था एंड तक, तो फिर जो है ऐसा क्या हो रहा है। तो बहुत सारे कैंडिडेट अब इस हालात में हैं क्योंकि टेंशन बहुत ज़्यादा हो रही है। वो टेंशन होना लाजमी भी है क्योंकि जो कैंडिडेट टॉप में गए थे यानी वो कैंडिडेट ही आपके यहाँ पे पहुँचे थे, लेकिन अब admit Card आपका दोस्तों यहाँ पे 70-75 इन कैंडिडेट के भी admit Card यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो ऐसी पूरी जानकारी यहाँ पे वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। कोई भी अपडेट होती है सबसे पहले आपको चैनल पे अपडेट की जाती है, चाहे वो आपका admit Card हो, एग्ज़ाम रिव्यू हो। और आपने एग्ज़ाम रिव्यू नहीं देखा है तो आप देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में जाइएगा, Artillery के कम से कम आपको 100 प्लस वीडियो आपको केवल Artillery के बारे में मिल जाएंगे। तो आप Artillery के जाकर देखिएगा, पूरी जानकारी आपको वहाँ पे मिल जाएगी। एग्ज़ाम रिव्यू भी देख लेना, कैसे क्वेश्चंस आए थे, क्या सारी चीज़ें हुई थी। और मैं भी कोशिश करूँगा कि आपको जो है इसका लिंक दे दूँ, बट अगर नहीं भी देता हूँ तो आप वहाँ पे जाकर देख पाएंगे। तो Artillery Nashik के अब जो एग्ज़ाम है वो जुलाई में हो रहे हैं। जुलाई आप समझ सकते हैं कि दोस्तों अप्रैल के बाद मई, जून और जुलाई, समय तो बहुत ज़्यादा है, बट जिनका एग्ज़ाम हो गया उनके लिए यहाँ पे, और आपको मैं एक admit Card दिखाता हूँ और उसी के साथ हम प्रोसेस को पूरी जानकारी देखेंगे, ऑफिशियली नोटिफिकेशन को भी हम जो है पूरी तरह से डिस्कस करेंगे। सो गाइस, ये हमारी ऑफिशियली Website है और Website पे यहाँ से जो है व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और नीचे लेते हैं और यहाँ पे admit Card वाले सेक्शन पे आते हैं और यहाँ पे देखिएगा ये जो admit Card है वो मैं Website पे अपडेट कर रहा हूँ बार बार में, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अलग-अलग तरीके से यहाँ पे मेंशन भी कर रहा हूँ और फिजिकल के बारे में भी मैंने यहाँ पे आपको अपडेट किया था। तो यहाँ पे आपको जो है नीचे चलते हैं, नीचे चलते हैं ये देखिए, एक तो ये admit Card हैं जो आपके अप्रैल में आए थे, आप यहाँ पे देखेंगे। और अभी जो नए admit Card आए हैं वो देखिए जुलाई का admit Card, यहाँ से भी आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। और मुझे काफ़ी कैंडिडेट ने भेजा भी था और मैं कहता हूँ कि कोई भी भर्ती के आपके admit Card आते हैं तो आप हमें सेंड कीजिएगा, क्योंकि हम आपको एक्सप्लेन करके सारी चीज़ें देते हैं और उसी चीज़ का जो है कैंडिडेट को बेनिफिट होता है। तो ये हमारे व्हाट्सअप नंबर हैं आप, और यहाँ पे मैंने फिजिकल के बारे में भी सारी चीज़ें जो है आ, कोशिश की थी कि फ़ोन से लिख के मैंने आपको दिया था, तो आप यहाँ पे इसको भी जो है अच्छे से देख सकते हैं। और ये आपका सिलेबस है, देखिए अभी तक आपने वो सिलेबस, ये सिलेबस है और इसी से क्वेश्चन से बने थे और इसी से टॉपिक से जो है क्वेश्चन बने थे, बट मैंने एक्स्ट्रा क्या ऐड किया था। और ये आपका यहाँ पे शेड्यूल भी देख सकते हैं, इस प्रकार के शेड्यूल लगे थे और मैंने ये भी Website पे मेंशन किया था। अब यहाँ पे जो है सबसे इम्पोर्टेंट है, अब ये सिलेबस है और इस सिलेबस में आपको पेपर मैंने जो है अब एक वीडियो आई थी उसमें बता दिया था कि कौन-कौन से पेपर आपको लगाने चाहिए और ये आपके यहाँ पे बाकी admit Card वगैरह ये सारी चीज़ें। अब बात करते हैं मेन चीज़ों के बारे में। तो दोस्तों ये देख पा रहे होंगे आप 31 मई का ये आपका एमटीएस लश्कर का है और आपको बता दें कि किस किस के एग्ज़ाम हो चुके थे। एलडीसी का एग्ज़ाम हो गया था, कारपेंटर कुक और आपकी रेंज लश्कर और ये फायरमैन का नहीं हुआ था, आरटी लश्कर, बार्बर और वॉशरमैन, इन सभी के आपके एग्ज़ाम हो गए थे। अब एक बार फिर से जो है सभी के admit Card आ रहे हैं और ये एक जो है बहुत ज़्यादा कैंडिडेट को कंफ्यूज कर रही है बात कि सर जिनका एग्ज़ाम हो गया तो आप ही हमें ये बताएंगे कि जिनका एग्ज़ाम हो गया और यहीं से चीज़ें क्लियर होगी, आपका एग्ज़ाम हो गया और आपकी सेम डिटो वही पोस्ट पे आपका अगर admit Card फिर से आ गया है तो आप मुझे व्हाट्सअप करेंगे। ये चीज़ मैंने इतनी स्ट्रेस के साथ क्यों कही है, क्योंकि यहीं से हमारा जो ऑफिशियली जो नोटिफिकेशन है और जो admit Card फिर से आ रहे हैं उसका अनाउंसमेंट का पता चलेगा जिनका एग्ज़ाम हो गया है। क्योंकि मुझे जो कैंडिडेट ने शेयर की थी बात, उन्होंने यही कहा था कि सर मेरे दो admit Card पहले आ गए थे और एक admit Card ये वो admit Card आया है जिसकी अलग से यानी मेरा एग्ज़ाम होना था। दो तो एग्ज़ाम जिनके हो गए वो admit Card मेरे पहले आ गए थे। तो इससे जो है हमें पता चल जाएगा अगर आपका वो फिर से आ रहा है तो भर्ती फिर दोस्तों आपकी कैंसिल हो सकती है। लेकिन अभी तक ऐसा कोई भी अपडेट नहीं किया है। बट आने वाला एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर है उसमें भी भर्ती के बारे में अपडेट देखने को मिल सकती है। तो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर भी हम जो है पब्लिश करते हैं और इसके लिए मैं अलग से वीडियो भी मैं आपको बना दूंगा। Website पे आपको बिल्कुल free of cost employment newspaper भी देते हैं।
बट दोस्तों चीज़ें क्लियर जो है केवल आपके एम्प्लॉयमेंट देखने से या फिर आपका यहाँ पे सोचने से नहीं होती, क्योंकि आपका वीडियो में जो है बहुत ज़्यादा सॉल्यूशन आपको मिलता है इन चीज़ों का। तो मैंने जो है पूरी तरह से बता दिया है, अभी कैंसिल का कोई भी हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते भाई। तो आप अपनी तैयारी जिनके भी आए हैं वो तो अपनी अच्छे से तैयारी करके पेपर को दो, और थोड़े ही दिन में जो है इसका भी पता लग जाएगा कि कैंसिल हुए या फिर जितने कैंडिडेट लिए थे उनमें जो है आप और लेना चाहते हैं या फिर जो है कुछ कुछ ना कुछ कारण ज़रूर हैं दोस्तों। तो या तो आपकी दो फेज में एग्ज़ाम चल रहे होंगे, मैंने ये भी कहा था कि आपका बाद में admit Card आएगा, जिन्होंने भरोसा किया तो ये चीज़ें हैं, क्योंकि अब admit Card फिर से सभी के आ रहे हैं अब की बार, क्योंकि सभी के तो आ रहे हैं। और देखिए थोड़ा परसेंटेज का तो मेरे अकॉर्डिंग इशू है, क्योंकि बट इतना नहीं है कि आपके नब्बे नब्बे परसेंट पे भी admit Card आ रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये चीज़ें हैं दोस्तों आपके लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट है। ऑफिशियली नोटिफिकेशन अभी कोई भी जारी नहीं किया गया है, लेकिन व्हाट्सएप पर तो भाई बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं, सर फिर से आ रहे हैं, क्या करें, क्या भर्ती कैंसिल हो गई। देखिए भाई, जिन्होंने उम्मीद से जिन्होंने पेपर दिए थे और उसी चीज़ का जो है थोड़ा सा डर सता रहा है, तो मैंने पूरी तरह से एक्सप्लेन किया और भाई मैं आपके साथ हूँ। और आर्मी की तो आपको पता है एक एक अपडेट मैं आपको लगातार दे रहा हूँ, और जब तक आपको जो है इन्फॉर्मेशन देने की हिम्मत रहेगी तब तक मैं आपको देता रहूँगा। हिम्मत का मतलब दोस्तों, जब तक हमें समय रहेगा, जब तक हम आपके साथ कार्य करेंगे, तब तक जो है आपको सारी अपडेटेड मिलती रहेंगी। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, और जल्दी हमारी तीस हज़ार की जो फैमिली है वो होने वाली है, तो आप भी जुड़ जाइएगा दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।